हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में आबकारी एवं प्रवर्तन सिपाही का Previous Year Question Paper देखने वाले हैं। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में किस वर्ष को पर्यटन वर्ष घोषित किया गया? 2015 को। निम्न में से क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का सबसे बड़ा अभ्यारण्य है केदारनाथ पशु विहार। इसकी स्थापना 1972 में चमोली व रुद्रप्रयाग में होती है। राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना 1983 में हरिद्वार, देहरादून और पौड़ी गढ़वाल में होती है। कार्बेट नेशनल पार्क की स्थापना 1936 में पौड़ी और नैनीताल में होती है। उत्तराखंड विधानसभा में एक सदस्य नामित किया जाता है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। उत्तराखंड में स्थित कामेट शिखर की ऊंचाई है 7,756 मीटर और नंदा देवी पर्वत की ऊंचाई सात हजार आठ, सात हजार आठ सौ सत्रह मीटर है और चौखंबा पर्वत की ऊंचाई 7,138 मीटर है। उत्तराखंड में आबकारी व्यवस्था किसने आरंभ की थी? जॉर्ज विलियम ट्रेल ने 1822 में यह व्यवस्था स्टार्ट की थी। सत्रहवीं वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार सर्वाधिक वन क्षेत्रफल वाला जनपद कौन सा है? पौड़ी गढ़वाल और प्रतिशत में नैनीताल है। उत्तराखंड में नमामि गंगे कार्यक्रम का शुभारंभ कहाँ किया गया? ऋषिकुल मैदान हरिद्वार में। उत्तराखंड राज्य में बेलमती चौहान तथा हंसा दनाई जानी जाती हैं उत्तराखंड राज्य आंदोलन के शहीद के रूप में। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में महिला साक्षरता की दर है 70 और पुरुष की सतासी दशमलव चार जीरो है और उत्तराखंड की औसत साक्षरता अठहत्तर दशमलव आठ दो है। टिहरी बांध की ऊंचाई है 260.5 मीटर। टिहरी बांध भागीरथी और भिलंगना नदी के संगम पर है। गोरखाओं ने गढ़वाल पर प्रथम आक्रमण कब किया था? 1791 में और 1790 में कुमाऊं पर गोरखों ने पहला आक्रमण किया था। राजाजी नेशनल पार्क की स्थापना हुई 1983 में हरिद्वार, देहरादून और पौड़ी गढ़वाल में। स्कंद पुराण में नंदन कानन किस बुग्याल का नाम है? फूलों की घाटी का। दूनागिरी ग्लेशियर किस जनपद में स्थित है? चमोली जनपद में। उत्तराखंड मंत्रिपरिषद में मुख्यमंत्री सहित अधिकतम कितने मंत्री हो सकते हैं? 12। पूर्वी गंगा नदी का उद्गम होता है नामिक ग्लेशियर से, खतलिंग ग्लेशियर से भिलंगना नदी का, पिंडारी ग्लेशियर से पिंडर नदी का। उत्तराखंड में होम रूल लीग की स्थापना हुई 1914 में। उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख किस धार्मिक ग्रंथ में मिलता है? ऋग्वेद में। बद्रीनाथ मंदिर के निर्माण के लिए किस कत्यूरी शासक द्वारा भूमि दान दी गई थी? ललित सूरदेव के द्वारा।
झिलमिल ताल उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? चंपावत में। और चंपावत में श्यामला ताल भी है। निम्नलिखित में से नंदा देवी मंदिर के निकट स्थित ताल है बेनी ताल। मेघदूत का कुमाऊनी पदों में अनुवाद किसने किया? लीलाधर जोशी ने। देहरादून फुटबॉल अकादमी की स्थापना हुई 2011 में। वर्ष 2011 ईस्वी की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? देहरादून। और सबसे कम वाला बागेश्वर है। बद्रीनाथ मंदिर को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तीन भागों में। इसका आंसर चार भी मिलता है। काठगोदाम किस नदी के तट पर बसा है? गोला नदी के। उत्तराखंड में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ 27 मार्च 2016 को और इस समय उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हरीश रावत थे। निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन देखते हैं। खटीमा कांड 1 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को यह सुमेलित है। रामपुर तिराहा कांड 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को यह भी सुमेलित है। मसूरी कांड 3 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे यह सुमेलित नहीं है, यह 2 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को हुआ था। तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, यह सुमेलित नहीं है। मानसरोवर यात्रा उत्तराखंड के किस स्थान से चीन में प्रवेश करती है? लिपुलेख दर्रे से। यह पिथौरागढ़ जनपद में है। निम्नलिखित में से 27 अप्रैल 2017 ईस्वी को उत्तराखंड के किस शहर को महानगर घोषित किया गया? ऋषिकेश को। 2017 में ही कोटद्वार को नगर निगम घोषित किया जाता है। उत्तराखंड भारतीय गणतंत्र का राज्य है सत्ताईसवां, लेकिन वर्तमान में छब्बीसवां है। उत्तराखंड के छठवें राज्यपाल थे डॉक्टर कृष्णकांत पॉल। डॉक्टर अजीज कुरैशी ये पांचवें नंबर के थे और बी एल जोशी ये तीसरे नंबर के थे। कुमाऊं का सबसे प्राचीन व्यापारिक मेला है बागेश्वर मेला। गंगनानी तप्त कुंड किस जनपद में स्थित है? उत्तरकाशी जनपद में। अंग्रेजों ने किस सन में गोरखा शासकों को उत्तराखंड में परास्त किया? 1815 ईस्वी में। कोटेश्वर बांध का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? भागीरथी नदी पर। काशीनाथ ने काशीनगर की स्थापना कब की थी? सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में। उत्तराखंड राज्य में अटल आदर्श ग्राम योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? 2009 में। उत्तराखंड में राज्य शैक्षिक पुरस्कार योजना कब से प्रारंभ हुई? 2009 से। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।